साथियों नमस्कार, मैं हूं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज के इस वीडियो में हम लोग जो बिहार लोक सेवा आयोग विज्ञापन संख्या 25 ऑब्लिक 2024 के तहत प्रधान शिक्षक का रिजल्ट आया है, उसका प्रकाशन हुआ है, उसी से संबंधित कुछ बिंदुओं पे चर्चा करने के लिए उपस्थित है। हालांकि आप सभी बिंदुओं से वाकिफ हो चुके हैं, फिर भी हम लोग कुछ जो महत्वपूर्ण बातें हैं उसमें हम लोग यहाँ पे डिटेल रूप से जानने का प्रयास करेंगे। विज्ञापन संख्या 25 ऑब्लिक 2024 के अंतर्गत शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय में प्रधान शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा का परीक्षा फल प्रकाशित हो चुका है और इसकी जो सूची आई है उसमें सफल अभ्यर्थी अर्थात जिनका मेरिट बन चुका है उन अभ्यर्थियों को मेरी ओर से, इस चैनल की ओर से, Education portal krishna की ओर से हार्दिक स्वागत है। आने वाले समय जो कि नए संवर्ग में इन लोगों का पदस्थापन होगा, यानी कि जो नए प्रकार का जो इन्हें पद संभालने का दायित्व, उनकी जिम्मेवारी मिलेगी, तो उनके लिए अग्रिम शुभकामनाएं उनको मैं यहाँ से प्रेषित कर रहा हूँ। यह जो परीक्षाफल प्रकाशित हुआ है, जो सूची आई है, लंबी चौड़ी सूची है, उसमें सीरियल नंबर के साथ साथ रोल नंबर, उसके साथ जो सफल अभ्यर्थी हैं यानी कि जिनका मेरिट लिस्ट में आ, नाम आ चुका है उसका नाम भी उसमें अंकित है। और इसके साथ साथ महत्वपूर्ण बातें यह भी अंकित की गई है कि मेरिट सीरियल यानी कि उनका मेरिट सीरियल क्रमांक क्या है। यह जो मेरिट सीरियल क्रमांक है इसी के तहत उनको बेनिफिट्स भी मिलेगा। हो सकता है कि जिला का जब आवंटन होगा तो उनसे चॉइस ले लिया जाए और उनके चॉइस के आधार पर यह जो मेरिट सीरियल है उनका बेनिफिट प्राप्त होगा। तो चलिए हम लोग बोर्ड पे आकर के कुछ महत्वपूर्ण बातों की चर्चा कर लेते हैं। आप स्पष्ट रूप से देख पा रहे होंगे कि बीपीएससी का कट ऑफ मार्क्स इस प्रकार से अंकित किया गया है उसी सूची में। तो यूआर के लिए यानी कि जो सामान्य कोटि जनरल कोटि के लिए है, मेल का सड़सठ है और फीमेल का 59 है। उसके बाद ईडब्ल्यूएस है, यानी कि जनरल कैटेगरी में जो आर्थिक रूप से कमज़ोर व्यक्ति है, सामान्य कोटि में जो आर्थिक रूप से कमज़ोर व्यक्ति है जिनका सर्टिफिकेट बना हुआ है, जो इस आधार पे अप्लाई किए थे, तो मेल के लिए जो मेरिट लिस्ट में आने का था वह 48 था और फीमेल के लिए पुनः 48 था। एससी के लिए मेल के लिए 49 और फीमेल के लिए 48 था। एसटी के लिए मेल 48 और फीमेल के लिए 48, यानी दोनों मेल और फीमेल के लिए समान था। ईबीसी एनेक्सर वन भी इसी में आ जाएगा। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए मेल के लिए 59 और फीमेल के लिए 49 था। बीसी मेल के लिए 61 और फीमेल के लिए 52 था। तो इस प्रकार से जो बीपीएससी के द्वारा कट ऑफ यानी कि जो मेधा सूची बनाई गई है, इसी के आधार पर बनाई गई है। हमने कट ऑफ भी बनाया था जब आंसर की आया था उसके पहले ही, जब परीक्षा समाप्त हुई थी उसके बाद भी दो प्रकार के कट ऑफ बनाए थे। लगभग मेरा जो कट ऑफ था, लगभग जो बीपीएससी का कट ऑफ आया है उसके इक्विवेलेंट था, लगभग एक दो अंक का आगे पीछे था। तो कोई खास मायने नहीं रखता है। आप इस बात से भली भांति अवगत हैं कि जो कट ऑफ बनाया जाता है वो एक संभावित मार्क्स होता है और उसी मार्क्स के इर्द गिर्द जो फाइनल कट ऑफ आता है वह बिलोंग करता है, यानी कि जो मेरिट बनता है। तो मेरा कट ऑफ इस प्रकार से था यूआर के लिए। तो इस कट ऑफ को देखने से पहले हम लोग जो विज्ञापन जारी हुई थी पच्चीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस के तहत, तो उसमें जो क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया था अलग अलग कैटेगरी के लिए, तो वह इस प्रकार था। इसको हम लोग रिमाइंड करें, इससे स्पष्टता हो जाएगी। जो भूल गए हैं, जिन्हें याद नहीं है, तो इस आधार पे वे मिलान कर लेंगे कि यूआर के लिए जो समान कोटि के लिए था उसे 40 प्रतिशत यानी कि 150 अंक की परीक्षा हुई थी, तो 150 में 40 प्रतिशत उसे मार्क्स लाना था क्वालिफाइंग होने के लिए, तो कुल 60 अंक उन्हें लाना था। लेकिन यहाँ पे देखिए मिलाइए कि यूआर के लिए जो मेल कैंडिडेट था उसके लिए जो मेधा अंक बना है, यानी कि उसका यह जो प्रकाशन है, परीक्षा फल का प्रकाशन, उसमें यदि जगह मिला है तो यदि वह 67 लाए हैं तो उस स्थिति में वे एक सीट के लिए हकदार हैं। और हमने यूआर के लिए जो कट ऑफ बनाया था 70 से 75 तक, तो लगभग सड़सठ तीन अंक का डिफरेंस होता है और ये काफ़ी मेल खाता है, एक दो अंक का कोई मायने नहीं रखेगा। उसके बाद बीसी के लिए छत्तीस दशमलव पाँच क्वालिफाइंग मार्क्स था और पास होने के लिए चौवन दशमलव सात पाँच, यानी कि इसको मान के चलिए पचपन अंक उसे लाना है 150 अंक में। उसके बाद ईबीसी के लिए चौंतीस प्रतिशत था, जिसमें इक्यावन अंक बनता है 150 में। एससी एसटी यानी कि जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति है उसके लिए बत्तीस प्रतिशत था, 150 में उन्हें कुल मिलाकर के 48 अंक सिर्फ क्वालिफाइंग के लिए था। फीमेल के लिए उसी प्रकार से बत्तीस प्रतिशत और दिव्यांग के लिए बत्तीस प्रतिशत, यानी कि इस प्रकार से 48 अंक इन्हें सिर्फ अर्हता अंक प्राप्त करने के लिए रखा गया था। और आप इस बात से भली भांति अवगत हो चुके हैं कि इस परीक्षा में, प्रधान शिक्षक परीक्षा में लगभग एक लाख पंद्रह हज़ार अभ्यर्थियों ने भाग लिया था, परीक्षा दिए थे। लेकिन देखा जाए तो एक लाख पंद्रह हज़ार अभ्यर्थियों में कुल मिलाकर के जो सीट पूर्व में प्रकाशित हुआ था, जिस समय विज्ञापन जारी हुआ था पच्चीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस के तहत, तो उस समय पूर्व में जो पद था चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस था। याद कीजिए चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस था। लेकिन कुछ तब्दीलियां हुई, जो आरक्षण का मामला था उस तब्दीली के कारण से पचास प्रतिशत का जो आरक्षण था उस अनुसार से जब सीटों का बंटवारा किया गया तो उस आधार पे कुछ सीट में फेरबदल भी किया गया। और इसके साथ साथ कुछ ऐसे भी विद्यालय हैं जो मर्ज हो चुके थे तो उनकी भी काउंटिंग हो चुकी थी। उस मर्ज विद्यालय को लेस करके, यानी कि एक विद्यालय में जो मर्ज हो चुका था उसे हटा करके फिर उसकी संख्या जो प्रधान शिक्षक की संख्या थी वह भी घटी। तो वर्तमान में कुल पद सैंतीस हज़ार नौ सौ तैंतालीस हो चुकी थी। तो सैंतीस हज़ार नौ सौ तैंतालीस पद होने के बावजूद भी बहुत सारे पद वैकेंट भी रह गया, उन्हें पूरा भी नहीं पर, कर पाया, यानी कि कट जो क्वालिफाइंग मार्क्स है उसे भी प्राप्त नहीं कर पाया। इस आधार पे वह सीट खाली रह गया। तो सीट कितनी खाली रही? तो वर्तमान में पद सैंतीस हज़ार नौ सौ तैंतालीस है, सफल हुआ छत्तीस हज़ार नौ सौ सैंतालीस, ध्यान रखिएगा। तो खाली रह गया नौ सौ छियानवे पद। तो नौ सौ छियानवे पद में दिव्यांग का पद अधिक संख्या में खाली रह गया नौ सौ इकतीस पद। उसके बाद एसटी का पैंसठ पद खाली रह गया। यानी कि कहने का अर्थ हुआ कि दिव्यांग और एसटी मिला करके नौ सौ छियानवे जो पद बनता है उस अभ्यर्थी के द्वारा, यानी दिव्यांग अभ्यर्थी और एसटी अभ्यर्थी के द्वारा क्वालिफाइंग मार्क्स को भी नहीं क्रॉस कर पा-, कर पाया और इस वजह से वह नौ सौ छियानवे पद खाली रह गया और शामिल हुआ था एक लाख पंद्रह हज़ार इतने अभ्यर्थियों ने भाग लिया था और मात्र सफल हुआ छत्तीस हज़ार नौ सौ सैंतालीस। तो ये हुई कितने अभ्यर्थियों ने भाग लिया उसको हम लोग देखें। लेकिन इसके साथ साथ जो मेरा कट ऑफ था, यदि इसमें बीपीएससी का जो कट ऑफ है उसके बाद मेरा कट ऑफ इसमें यदि तालमेल किया जाए तो काफ़ी हद तक आपको वह देखने को मिलेगा। आप स्क्रीन पे जो पूर्व का वीडियो मेरा था उसका आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसे देखिए। लगभग जो बीपीएससी का कट ऑफ है और मेरा कट ऑफ है लगभग इक्विवेलेंट हो रहा है, लेकिन एक दो अंक का डिफरेंस तो होता ही होता है। कट ऑफ कोई एक ऐसी सटीक मार्क्स होता नहीं, सटीक जानकारी नहीं होती है, एक संभावित यह दिया जाता है। तो यूआर के लिए हमने गेस किया था सत्तर से पचहत्तर में यदि अभ्यर्थी अंक प्राप्त करते हैं 150 में तो निश्चित रूप से वह मेरिट लिस्ट में आ जाएंगे। तो अब यहाँ का मिलाइए यूआर का मेल सड़सठ था और सत्तर से पचहत्तर तो कोई खास डिफरेंस नहीं, दो तीन अंक का है। उसके बाद ई डब्ल्यू एस का हमने बनाया था पैंसठ से सत्तर और यहाँ पे मेल के लिए अड़तालीस है। ये थोड़ा सा अधिक दूरी दिखाई जा रही है, ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पे लग रहा है। तो ई डब्ल्यू एस यहाँ पे अड़तालीस अड़तालीस है, काफ़ी इसकी संख्या ई डब्ल्यू एस अभ्यर्थियों की संख्या निश्चित रूप से कम होगी, इस वजह से इसका कट ऑफ डाउन गया है। इसके बाद बी सी पिछड़ा वर्ग 60 से पैंसठ कट ऑफ था, लेकिन बीसी का यहाँ पे देखिए इकसठ से बावन हम बीपीएससी के द्वारा आया और हमने दिखाया था 60 से पैंसठ, तो निश्चित रूप से एक अंक का डिफरेंस है, यह भी चलने लायक है। उसके बाद ईबीसी के लिए 55 से 60 है और ईबीसी का यहाँ पे देखिए आप उनसठ हमने मेल के लिए रखा था, तो उनसठ जो कि 55 और 60 के अंतर्गत आ ही जाता है, तो यह काफ़ी लाई करता है, काफ़ी समानता होती है इसमें। उसके बाद एस सी एस टी के लिए 50 से 55 था, तो एस सी के लिए यहाँ पे 49 है और एस टी के लिए 48 है, इसमें भी कोई खास अंक का डिफरेंस नहीं है। और पीएच और फीमेल के लिए 50 से बावन, तो यहाँ पे उसी प्रकार से कोई खास डिफरेंस नहीं है। तो मुख्य रूप से हम लोग इस वीडियो के माध्यम से इन सारी बातों को लेकर के उपस्थित हुए थे कि जो विज्ञापन जारी हुआ था उसमें क्वालिफाइंग मार्क्स कितना था। यदि आप क्वालिफाई कर चुके थे लेकिन उससे काम होने वाला नहीं था, आपको मेधा अंक में आना चाहिए था। जो मेरिट लिस्ट बना है उस अनुसार से थोड़ा सा यदि आप और प्रयास करते, एक दो चार या पाँच प्रश्न को यदि आप आसानी से सोल्व करते तो निश्चित रूप से आप भी इस प्रतियोगिता परीक्षा जो हुई थी प्रधान शिक्षक की, उसमें एक सीट लेने के हकदार हो जाते। बस आज के वीडियो में हम लोग मुख्य रूप से इन बातों को लेकर के उपस्थित हुए थे, लेकिन खास करके जो हमारा ध्येय था, जो प्रधान शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा का परीक्षा फल प्रकाशित हुआ था, जो सूची जारी हुई है मेरिट के आधार पे, तो उन मेरिट लिस्ट में जो भी अभ्यर्थी जिनका नाम है उन अभ्यर्थियों को पुनः मैं अग्रिम शुभकामनाएं प्रस्तुत करता हूं इस चैनल के माध्यम से। बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में पुनः इसका डिटेल एनालिसिस करेंगे। उसके बाद कब तक विद्यालय आवंटित होगा, कब तक इसका जो काउंसलिंग की तिथि जारी होगी उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। और काउंसलिंग तिथि में जो कि सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होगा उसमें किन किन सर्टिफिकेट की आवश्यकता है, किन किन सर्टिफिकेट को लेकर के जाना है और कुछ टेक्निकल जो परेशानियां होती है उस टेक्निकल परेशानियों पर भी बात करेंगे। बस आज इतनी ही बात करके वीडियो को यानी कि आगे अपनी बातों को विराम देते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।